नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे सरी सरी सनराइजर्स वर्सेस बरना और वॉरियर्स के बीच जो होगा NATURE ISLE T10 2022 का फर्स्ट एलिमिनेटर मैच। ठीक है, अब इस मैच में जो हारेगा वो सीधा घर निकलेगा, मतलब ये नॉकआउट मैच है। दोनों टीम अपना हंड्रेड परसेंट देंगे इस मैच में, हम लोग भी इस वीडियो में हंड्रेड परसेंट देंगे अपना। तो ध्यान से दोस्तों वीडियो अंत तक देखना, पसंद आए तो लाइक कर देना, और अगर आप चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो वीडियो चैनल में, तो चैनल को आप फटाफट से कर दो सब्सक्राइब एंड ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम पे, क्योंकि जो अपडेट होगा ना और डेमो टीम होगा मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करूंगा। इसके बाद त्रिपुरा वुमेन्स टी ट्वेंटी का कवरेज मिलेगा और उसके बाद कुछ डे शायद तीन चार दिन बाद ओमान डी ट्वेंटी का कवरेजेस स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो बहुत सारे डोमेस्टिक मैचेस स्टार्ट होने वाले हैं, उनके एक्सक्लूसिव कवरेज और इस मैच का फाइनल अपडेट डेमो टीम के लिए जुड़ सकते हो टेलीग्राम। मैं आता हूँ गाइस analysis में, सीधा लाइक करके स्टार्ट रखना। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में एडेड है, चाहो तो डिस्क्रिप्शन या फिर चाहो तो कमेंट सेक्शन वाले लिंक से टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। तो दोस्तों थर्टी मैचेस हो चुके हैं, उन्नीस बैट फर्स्ट ने विन किया, दस बार चेसिंग ने विन किया अब तक इस टूर्नामेंट में। ट्रिपल एस से अगर देखोगे तो ये लीग स्टैंडिंग में ना दस मैच में इन्होंने पाँच विन किया और इनका ओपोनेंट में भी ना दस मैच में पाँच विन किया। फ़र्क इतना है कि सारे सारी सनराइजर्स ने सिर्फ चार हारा है और एक मैच इनका नो रिजल्ट था, बट इनका ओपोनेंट ने ना पाँच जीता है, पाँच हारा है। ट्रिपल एस से अगर देखोगे टीम डिसेंट है, स्टीफन पैस्कल, एस डेस्केट्स दोनों आपके लिए मस्ट पिक है। इनमें से एस डेस्केट्स तो बैट बॉल दोनों से पॉइंट देगा, बढ़िया कैप्टन पिक है। स्टीफन पैस्कल हो गया, कैसमीर बेंजामिन कंसिस्टेंट स्कोरर तीन प्लेयर हो गया। अब फोर्थ प्लेयर के, के जेनो लुइस, देखो यार प्लेयर सॉलिड है, बट अगर अच्छे तरीके से देखोगे लास्ट तीन चार मैच, लास्ट मैच में इसने बॉलिंग नहीं डाला, उससे आगे वाला मैच में दो ओवर में इकतीस रन पिटाई हुआ था, विकेट लेस थे। उससे आगे वाले दिन में इन्होंने दो ओवर में अड़तीस रन कंसीड किया था और एक रन, शायद बॉलिंग से पिटाई होने के रीजन से इनका बॉलिंग कट रहा है। बैटिंग से परफॉर्मेंस डिसेंट रहा है गाइस इनका, थोड़ा सा मुझे ऑफ फॉर्म में जाते हुए बंदा दिख रहा है। ठीक है, शेन शिलिंगफोर्ड लास्ट मैच में ओवर कंप्लीट नहीं किया था, बट ये क्या मैच है, ये नॉकआउट मैच है, बड़ा मैच है, मेरे हिसाब से इस मैच में इनसे ना टीम ओवर कंप्लीट जरूर कराएंगे। आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है शेन शिलिंगफोर्ड इस मैच में, अगर बैटिंग फर्स्ट होता है खास करके, क्योंकि ये बंदा ना बैटिंग से भी कुछ पॉइंट दे सकता है, फिर बॉलिंग से भी पॉइंट देगा, तो ये बैटिंग फर्स्ट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक है, और मुझे लगता है दो ओवर कराएगा। जैसन पेरिस ने लास्ट मैच में दो ओवर कंप्लीट किया था, बट ये बड़ा मैच में बड़ा मैच है तो इनका ओवर कर सकता है, हाई चांसेस है। कर्स्टन कैसिमिर बहुत नीचे बैटिंग करता है, किमी एस्ट्रो शायद ओवर कंप्लीट कराते हुए दिखे। एक बार देख लेना गाइस ओपोनेंट के पास कितना लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, क्योंकि किमी एस्ट्रो आपको लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हुए दिखेगा। के विविल ये भी बंदा left arm arm spin bowling कराता है, तो दो लेफ्ट आर्म स्पिनर एक साथ अगर बहुत सारा लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन रहा, जैसे कि इस टीम से टीम के पास सभी ज़्यादातर राइट हैंडेड बैट्समैन है, तो शायद यहाँ पे ओवर कंप्लीट करा जाए, बट जहाँ पे ज़्यादा लेफ्ट हैंडेड होता है वहाँ पे ना इनके ओवर्स करते हैं। बट इस मैच में बिकॉज ज़्यादातर राइट हैंडेड बैट्समैन है तो के विविल एंड के स्ट्रॉ एक एक ओवर तो ज़रूर डालेगा। अगर उस ओवर में पिटाई हो गया तो शायद दूसरा ओवर इनको ना मिले, बट हाँ एक एक ओवर तो ज़रूर डालेगा। के स्ट्रॉ अगर अच्छे तरीके से देखोगे लास्ट के तीन चार मैच में, तीन मैच में हर मैच में बंदे ने विकेट निकाला है। डिसेंट बॉलिंग किया, बहुत ज़्यादा रन भी खर्चा नहीं किया, तो ये डिसेंट सा पिक है। दो सत्रह पे एक, दो पच्चीस पे दो, एक बारह पे एक। उससे पहले वाले मैच में दो बीस पे ज़ीरो, एक ग्यारह पे ज़ीरो, कभी बॉलिंग नहीं मिला तो कभी विकेट निकाला है। बेसिक बात है, एक मैच छोड़ दोगे ज़्यादातर मैच में इस बंदे से बॉलिंग कराया है टीम ने, तो मेरे हिसाब से टीम में रखना है ये इंपॉर्टेंट बात हो सकता है आपके लिए। रेडेड निकलॉस प्लेयर सॉलिड है, बट अगर लास्ट तीन मैच देखोगे तो तीनों मैच में विकेटलेस, पिटाई भी बराबर का चल रहा है, बट अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है तो एक पावर प्ले में डालेगा, एक डेथ में डालेगा। डिसेंट सब पिक है आपके लिए। एटीन ही का ओवर करते रहता है। लास्ट मैच में एक ओवर डाला सात पे जीरो, उससे आगे वाले मैच में भी सिर्फ एक ही ओवर डाला, उससे आगे के मैचेस में ये दो ओवर डाल रहे थे बट बीच बीच में एक ओवर डाल जाते हैं, तो ये कंसिस्टेंट नहीं है ओवर के साथ, तो मैं मस्ट पिक नहीं बनाऊंगा। के विविल अब ये चार मैच में खेला, दो बार इनको बॉलिंग नहीं मिला, एक बार सिर्फ एक ओवर और लास्ट मैच में जाके दो ओवर मिला, तो ये मस्ट पिक नहीं बन सकता हमारे लिए। ओपनिंग बॉलिंग के स्ट्रॉ डिस्केट्स जे पेरिस डेथ में एस डिस्केट्स के जेनलुइस के स्ट्रॉ निकलॉस करते हुए आपको दिख सकते हैं दोस्तों। ये BAW से हम लोग आते हैं ANALYSIS में। लाइक करके स्टार्ट रखो गाइस। एक बार फिर से गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर अब तक लाइक नहीं किया जरूर लाइक कर देना, ताकि जो मेरा मोटिवेशन है ना वो बना रहे और मैं बेटर से बेटर टीम आपको प्रोवाइड कर पाऊँ। BAW से जे जियन बेंजामिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दो इनके बैटिंग से परफॉर्मेंस। लास्ट तीन मैच में 57, 28, 32। फिर मिडिल स्टेज में ये खराब खेला था पाँच एक छः पंद्रह, और ये स्टार्टिंग स्टेज में दोस्तों बहुत ही अच्छा खेला था 46, 35, 20। तो ये जो बंदा है ना जॉर्विन जियन बेंजामिन आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हुए दिखेगा, मस्ट भी हो जाते हैं। मार्विन मैथ्यू जब से ओपन मिला है तो ये अच्छा खेला है, 29 27 20 है, तो मेरे हिसाब से ये वेरी डिसेंट कंसिस्टेंट परफॉर्मर है, कुछ ना कुछ रन बना के जाता है तो ले लो, ठीक है। उसके बाद जूनियर हेनरी, देखो ये बंदा ना विकी करा रहा है, अगर विकी नहीं करा था तो मैं बोलता कि एकदम से ड्रॉप कर दो। फिलहाल ये विकी करा रहा है, वन डाउन में हिटिंग भी है इनका, लास्ट तीन मैच में सत्रह अठारह बाईस, मुझे लगता है वन डाउन खेलेंगे। इस टीम का जो वीकनेस है ना, टॉप थ्री अगर छोड़ देते हो तो इनके पास ना कोई ज़्यादा अच्छा प्लेयर नहीं है मिडिल ऑर्डर में हिटर। देखो टाइसन से टीम ऊपर खिलाया जाता है कि ये हिटिंग कराए, इवन लिवरपूल भी है ऊपर खेल जाते हैं हिटिंग करने के लिए, बट कंसिस्टेंट यहाँ पे आपको नहीं दिखेगा। टाइसन आपको कुछ हद तक गाइस बॉलिंग के साथ अगर लास्ट के कुछ मैच में देखोगे तो कंसिस्टेंटली वो death over and middle over में डाल रहा है, तो ये बंदा मस्ट पिक तो है, बट ये बैटिंग से कितना पॉइंट देगा बोलना मुश्किल है। मतलब ओपोनेंट का मिडिल ओवर के बॉलर एंड डेथ ओवर के बॉलर्स को विकेट मिलना चाहिए। टाइसन का लास्ट पाँच इनिंग चार इनिंग्स देखोगे तो दो उन्नीस पे एक, दो सोलह पे जीरो, दो बारह पे एक, दो सत्रह पे एक, दो पंद्रह पे दो, मतलब लास्ट फाइव पाँच में से ये चार बार विकेट निकाला है। बैटिंग से भी इनका हिट हिट है, चौदह, पैंतीस, बीस रन है तो ये बंदा मस्ट पिक भी है। और गाइस अगर बॉलिंग फ़र्स्ट होता है तो डिफरेंशियल कैप से। जे यूजेन अब ओवर इनका करते रहता है बट टीम इनसे हर मैच में एटलीस्ट एक ओवर डलाता है। ध्यान दो इस बात के ऊपर, हर मैच में बंदे के पास एक ओवर एटलीस्ट होते हैं और अगर वो अच्छा डाल दिया तो दूसरा भी मिल जाएगा। कुटनी अंसेलम, अगर ध्यान देना इनके ऊपर ये हिटिंग भी करा लेता है, सोलह, नौ, दो इनिंग्स है इनका थोड़ा सा हिटिंग के साथ, बट हाँ बॉलिंग के साथ वेरी डिसेंट है, राइट आर्म ऑफ़ स्पिन है। लास्ट मैच में ये बंदा एकदम आखिरी के ओवर में भी डालने आया था, मैं देख रहा था कि दिमाग है इनके पास थोड़ा सा मतलब ऑफ़ स्टम्प का बाहर डाल देता है, कभी कभी स्लो डालता है, कभी तेज़ डालता है, तो प्लेयर डिसेंट है कुटनी अंसेलम। अल्विनसन जोली बहुत ही इंप्रेसिव लगा है मुझे लास्ट के तीन चार मैच में, हर मैच में पॉइंट है। और टीम मैंने नोटिस किया कि टाइसन जो है ना, ये रहा टाइसन और गाइस एल्विनसन जोली, इन दोनों के ऊपर टीम ज़्यादा भरोसा करता है, इनसे टीम ज़्यादा से ज़्यादा ओवर्स भी डलवाता है। तो ये दोनों बंदा आपके लिए बहुत क्रूशियल होगा, स्पेशली अगर बॉलिंग फ़र्स्ट हुआ छोड़ नहीं सकते हो, अच्छा हिटर है, जोली कैचेस भी पकड़ लेते हैं गाइस, ठीक है। ई बार्टन रहेंगे, उसके बाद एक आधा ओवर डालता है, एक ओवर अच्छा डाला तो दूसरा ओवर भी इनको मिल जाता है। जिलानी जोसेफ स्टार्टिंग के मैचेस में ये बहुत अच्छा बॉलिंग कर रहा था, लास्ट के कुछ मैच में ज़्यादा ओवर कराया नहीं टीम इनसे, क्योंकि लास्ट के कुछ मैच में टाइसन जोली वगैरह डेथ में कंसिस्टेंटली डाल रहा है। बट मैं एक चीज़ मानता हूँ, अगर टीम का बॉलिंग फर्स्ट हुआ, ये बहुत ही शानदार डिफरेंशियल पिक आपके लिए साबित हो सकता है, तो आप इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। ओपनिंग बॉलिंग कौन कराएगा? अंसेलम कराएँगे ओपनिंग बॉलिंग दोस्तों इस टीम से। ई बार्टन कराएगा इनके साथ ए झोली। दोस्तों कई मैचेस में मैंने नोटिस किया ई बार्टन से टीम दो ओवर कंटिन्यू डलवा देता है, ठीक है। डेथ में जो कंसिस्टेंट है वो है टाइसन एंड जोली, और जे जोसेफ कभी कभार आ जाता है। लास्ट मैच में जैसे कि कुटनी अंसेलम भी डेथ में आ गया था, तो यहाँ पे थोड़ा सा रोटेशन आपको दिखने को मिलता है। पांच रिकॉर्ड है गाइस, आपके अकॉर्डिंग रिव्यू कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों मैंने ये टीम क्रिएट किया जहाँ पे बेंजामिन हमारे वाइस कैप्टन है, बैट बॉल विकी से दोनों से, ये शायद विकी नहीं कराएगा, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा टेलीग्राम पे, ठीक है। बट प्लेयर बहुत सॉलिड है, कंसिस्टेंट है, वाइस कैप्टन है, इसीलिए बेंजामिन भी वेरी डिसेंट। डिस्कट हमारे पास रेड हेड निकलॉस, मैंने कीमिया स्ट्रॉ को नहीं लिया, यहाँ पे इतना मेरा डाउट है मेरे मन में, क्या है मैं इनको लूँ या के स्ट्रॉ को लूँ। आफ्टर टॉस कॉल कर सकता हूँ क्योंकि ज़्यादातर राइट हैंडेड बैट्समैन है, खराब ऑप्शन नहीं होगा स्ट्रॉ। चलो देखते हैं, ये स्टीफन पास्कल हमारे पास, कैसिमिर बेंजामिन, मार्विन मैथ्यू हमारे पास है, के एंसेलम, जी टाइसन, जे दोस्तों यहाँ पे जे जोसेफ जिलानी है और ए जोली। दोस्तों ये रहेगा फिलहाल टीम। अब ये एक रोटेशन का जगह है, ये एक रोटेशन जगह है। आफ्टर टॉस मैं कॉल करता हूँ आपको, कोई भी और अपडेट होगा ना, डेमो टीम होगा इस मैच के रिलेटेड, शेयर हो जाएगा आपके साथ टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम जरूर जुड़ जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। थैंक यू एस, मिलते हैं मैच टाइम पे।